हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में सोशियोलॉजी के 50 क्वेश्चंस रहने वाले हैं एंड इन सभी क्वेश्चंस को आप लोगों को पहले ही कराया जा चुका है। ये आप लोगों के लिए एक तरीके से रिवीजन है एंड जितने भी चैनल से नए लोग जुड़े हैं वे सभी प्लेलिस्ट में जा कर के जितनी भी सोशियोलॉजी से रिलेटेड वीडियोज़ हैं उन सभी वीडियोज़ को देख लीजिए। वहाँ से आपको काफ़ी फैक्ट्स मिलेंगे जो कि आने वाले एग्जाम, चाहे वो NET, J R F, P G T, G I C या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, उसके लिए आपको वहाँ से काफ़ी मदद मिलेगी। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बता दिया करिए कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, उस समाज, उस परिवर्तन के लिए जो कि मानवीय खुशहाली को बढ़ाता है, अच्छाई के लिए तथा इच्छित दिशा की ओर बढ़ता है, कौन सी अवधारणा इनमें से सही है? वो विकास कहलाएगा, वृद्धि कहलाएगा, उद्विकास या फिर प्रगति। तो वो प्रगति, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, काका कालेलकर आयोग द्वारा कितनी जातियों एवं समुदायों को सामाजिक एवं आर्थिक रूप में पिछड़ा चिन्हित किया गया है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? 2399 जातियाँ, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एंड ये जो काका कालेलकर आयोग है इन्होंने लगभग 70% जातियों को पिछड़ा घोषित किया था। ठीक, नेक्स्ट है, मंडल आयोग द्वारा केवल हिंदुओं में से कितनी जातियों एवं समुदायों को अन्य पिछड़ा वर्ग के रूप में चिन्हित किया गया है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? 3743, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी भारतवर्ष की उन्नीस सौ इक्यानबे की नई आर्थिक नीति की विशेषता नहीं है? ऑप्शंस देख लेते हैं, उदारीकरण, स्थानीयकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? स्थानीयकरण। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मार्क्सवादी विश्लेषण में मध्य वर्ग की जो अवधारणा है वो किसने प्रतिपादित की है? ऑप्शंस में है Raymond Firth, Raymond Aron, G D H Cole, R Dahrendorf. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर डेहरेंड्रॉफ। ये नव मार्क्सवादी में आते हैं। संघर्ष का कारण इन्होंने सत्ता को माना है और इनका जो संघर्ष का सिद्धांत है वह द्वंद्वात्मक सिद्धांत है। ठीक है, संघर्ष का इन्होंने द्वंद्वात्मक सिद्धांत दिया हुआ है डेहरेंड्रॉफ ने। संघर्ष का कारण ये सत्ता को मानते हैं, नवमार्क्सवादी हैं ये। और इन, इन्होंने जो कॉन्फ्लिक्ट थियरी दी हुई है वो किस बुक में दी हुई है? Class and class conflict in an industrial society. ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है ये, आपके अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है, class and class conflict in an industrial society. तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, बाह्य तथा आंतरिक द्वंद्व की अवधारणा दी है। ऑप्शंस में है Max Weber, George Simmel, Lewis Coser, R Dahrendorf.
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Lewis Coser. Option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और कोजर ने संघर्ष का प्रकारात्मक सिद्धांत दिया हुआ था। ठीक है, ऐसे भी पूछते हैं संघर्ष का प्रकारात्मक सिद्धांत किसका है, द्वंद्वात्मक सिद्धांत किसने दिया हुआ है, तो इनका प्रकारात्मक सिद्धांत था संघर्ष का कोजर का। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रतिस्पर्धा, प्रतिकूलन एवं संघर्ष की प्रक्रियाओं को कहते हैं राजनैतिक प्रक्रियाएं, असहयोगात्मक प्रक्रियाएं, जैविकी प्रक्रियाएं या फिर सहयोगात्मक प्रक्रियाएं। तो ये सभी असहयोगात्मक प्रक्रियाओं में आएगा या असहयोगी सामाजिक प्रक्रियाओं के अंतर्गत प्रतिस्पर्धा, प्रतिकूलन, संघर्ष, विरोध, विद्रोह, ये सभी इसमें आएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, काल्पनिक संदर्भ समूह की अवधारणा किसने दी है? ऑप्शंस में है मिलर, समनर, क्लाइनबर्ग, मर्टन। तो इन्होंने संदर्भ समूह के दो प्रकार, काल्पनिक संदर्भ समूह और वास्तविक संदर्भ समूह भी बताए थे क्लाइनबर्ग ने। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स, ये जो बुक है वो पूछी गई है किसने लिखी है। ऑप्शंस में है G S Ghurye, C Kule, N K Dutta, Rajni Kothari Kothari. तो कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स ये बुक किसकी है? रजनी कोठारी की है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अपराध को किसने आपराधिक कानून का उल्लंघन कहकर परिभाषित किया है? ऑप्शंस में है फेयरचाइल्ड, एलियट, मेरिल, सदरलैंड। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? फेयरचाइल्ड हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। गिलन क्या कहते हैं कि जो कानून है उसके दृष्टिकोण से अपराध किसी देश के कानून के विरुद्ध की गई कार्रवाई है। ठीक है, कानून के विरुद्ध की गई कोई भी कार्रवाई अपराध की श्रेणी में आएगी, ये कहना गिलन एंड गिलन का है। यहाँ पर फेयरचाइल्ड का है कि आपराधिक कानून का उल्लंघन ही अपराध है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रभु जाति की अवधारणा किसने दी है? ऑप्शंस में है S C Dubey, C H Kule, G S Ghurye, M N Srinivas. तो यहाँ पर डोमिनेंट कास्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो एम एन श्रीनिवास का है। इसके अलावा इन्होंने संस्कृतिकरण की बात की है, पश्चिमीकरण की बात की है, आधुनिकीकरण की बात की है, धर्मनिरपेक्षीकरण की भी बात की हुई है। ठीक है, इन सारे जो इनके कॉन्सेप्ट्स हैं श्रीनिवास के, आपको फोल्डर अलग मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, जिसमें उनके कॉन्सेप्ट्स के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। जितने लोग नए हैं, जिन्होंने नहीं देखी है वीडियोज़, तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, व्यक्ति से व्यक्ति के संबंध को सामाजिक संरचना के तत्व के रूप में किसने परिभाषित किया है? ऑप्शंस में है Murdoch, Radcliffe Brown, Nadel, Merton.
यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Radcliffe Brown, option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और ब्राउन ने परिहार और परिहास संबंधों की भी बात की है। एंड इनकी एक बुक है जो कि एग्जाम में पूछी जाती है, structure and function in primitive society, structure and function in primitive society Brown की बुक है, ठीक है। परिहार एंड परिहास संबंधों की बात इन्होंने की हुई है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है सामाजिक परिवर्तन का सीमा सिद्धांत समरेखीय है, उद्विकासीय है, चक्रीय है या फिर प्रगतिशील है। तो सामाजिक परिवर्तन का जो सीमा सिद्धांत है वो चक्रीय है, और जो सीमा सिद्धांत है वो किसका है? सोरोकिन का है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। एंड सोरोकिन, सोरोकिन का, ठीक है। और इस, इस, इनका ये जो कॉन्सेप्ट है सोशल चेंज का, उसका भी अलग से फोल्डर बना हुआ है। तो सोशल चेंज से रिलेटेड जितनी भी थियरीज दी हुई हैं, जिसमें कि कार्ल मार्क्स का भी मिल जाएगा आपको, पेरेटो का भी मिल जाएगा, सोरोकिन, स्पेंगलर, टॉयनबीन्स, ये सारे इन सभी के जो थियरीज हैं अलग-अलग वीडियोस में आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मेल एंड फीमेल, ये जो बुक है इसके लेखक कौन है ये पूछा जा रहा है। ऑप्शंस में है Margaret Mead, Ruth Benedict, Ralph Linton, S F Nadel. तो मेल एंड फीमेल ये जो बुक है वो किसने लिखी है? मार्गरेट मीड ने। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बुक भी एग्जाम में पूछी जाती है, प्लस इनका जो स्टडी रहा है न्यू गिनी की या फील्ड वर्क है न्यू गिनी की सामोआ जनजाति पर, ठीक है। सामाओ, सामाओ है जनजाति, ट्राइब है, ट्राइबल्स हैं, न्यू गिनी की है सामाओ जनजाति, और इंडोनेशिया के बाली द्वीप समूह पर इनका अध्ययन रहा है, और ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, तो ध्यान दीजिएगा। मार्गरेट मीड है, जी एच मीड नहीं है, मार्गरेट मीड है, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है अपराधी जन्म से ही विशिष्ट प्रकार के व्यक्ति होते हैं या किसने कहा? ऑप्शंस में है H H Goddard, C Lombroso, Charles Goering, G Tart. तो अपराधी जन्म से ही विशिष्ट प्रकार के व्यक्ति होते हैं, ये कहना लोम्ब्रोसो का है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एंड अपराधी जन्मजात होते हैं, उन्हें बनाया नहीं जाता, ये भी इन्हीं का ही कहना है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अपराधी जन्मजात होते हैं, उन्हें बनाया नहीं जाता। अपराध शास्त्र के जनक लोम्ब्रोसो हैं, ठीक है। इनकी एक बुक है द क्रिमिनल मैन, ठीक है, द क्रिमिनल मैन, ये भी इनकी लोम्ब्रोसो की ही बुक है, इनको ध्यान रखिएगा आप। नेक्स्ट है मिट्टी जाति उपजाति है जबकि मशीन वर्गों का निर्माण करती है, यह कथन किसका है? ऑप्शंस में है Michael Young, Kimball Young, Andre Beteille, Louis Dumont. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर?
माइकल यंग हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह पद क्या है जिसकी रचना हिलर ने प्रस्थिति के लिए की थी, जो अन्यों की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है? ऑप्शंस में है मूल प्रस्थिति, उत्कृष्ट प्रस्थिति, मूल्य प्रस्थिति या फिर ध्रुवीय प्रस्थिति। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? मूल प्रस्थिति, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नियोजन लोगों की सहभागिता से किसी देश की सरकार द्वारा परिवर्तन का एक चेतन प्रयास है। इन शब्दों में नियोजन को निम्नलिखित में से किसने परिभाषित किया है? ऑप्शंस में है Gunnar Myrdal, Keith Griffin, Lewis Lorwin, Jawaharlal Nehru. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Gunnar Myrdal, option A यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, आश्रम व्यवस्था में उस आश्रम को इंगित कीजिए जिसके सहारे सभी आश्रम जीवन प्राप्त करते हैं। ऑप्शंस में है ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, संन्यास आश्रम। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? गृहस्थ आश्रम, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने प्रभु जाति की अवधारणा की जगह प्रभु समुदाय की अवधारणा के प्रयोग का सुझाव दिया है? ऑप्शंस में है M N Srinivas, S C Dubey, Roy Burman, इनमें से कोई नहीं। डोमिनेंट कास्ट के जगह डोमिनेंट कम्युनिटी की बात करने वाले कौन थे? रॉय बर्मन, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसके अनुसार सामाजिक विघटन एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक समूह के सदस्यों के बीच संबंध टूट जाते हैं या फिर समाप्त हो जाते हैं? ऑप्शंस में है Ferris, Elliott and Merrill, Neumayer, Maurer. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Elliott and Merrill हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लैंडिस का क्या कहना था? सामाजिक नियंत्रण की व्यवस्था जब भंग हो जाती है, ठीक है, सामाजिक नियंत्रण की व्यवस्था का भंग होना और उससे जिस तरह की व्यवस्था उत्पन्न होती है उसको ही उन्होंने सामाजिक विघटन कहा है, ठीक है। तो ये कहना लैंडिस का है। और फेरिस क्या कहते हैं? सामाजिक विघटन मानवीय संबंधों के प्रतिमानों और कार्यों में पड़ने वाली बाधा का नाम है। मानवीय समा मानवीय संबंधों के प्रतिमानों और कार्यों में पड़ने वाली बाधा जो होती है वो सामाजिक विघटन को दर्शाती है, कहना फेरिस का था। नेक्स्ट है, पार्क एंड बर्गर्स के अनुसार सामाजिक अंतरक्रिया की आवश्यक दशा है। ऑप्शंस में है संपर्क, संचार, स्थिति, ए और बी दोनों। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर?
संपर्क और संचार, यानी ए एंड बी दोनों ही, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, वेस्टरमार्क के अनुसार विवाह का आधार परिवार है, परिवार का आधार विवाह है, विवाह का आधार संस्कृति है या फिर संस्कृति का आधार विवाह है। तो यहाँ पर क्या होगा? विवाह का आधार परिवार है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये यानी कि जो वेस्टरमार्क है वे एक विवाह को ही विवाह का सच्चा स्वरूप बताते हैं, कहते हैं एक विवाह, एक विवाह ही विवाह का सच्चा स्वरूप रहा है और आगे रहेगा भी। इनकी एक बुक है जो कि इम्पॉर्टेंट है, पूछी जाती है, the history of human marriage, the history of human marriage, ये वेस्टरमार्क की बुक है। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्ग बाजार अर्थव्यवस्थाओं में विकसित होते हैं जिनमें व्यक्ति आर्थिक लाभ हेतु प्रतियोगिता करते हैं। ऑप्शंस में है मार्क्स, वेबर, कूले, मर्टन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? वेबर हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने इस बात पर जोर दिया है कि द्वंद्व समाज के संरक्षण में सकारात्मक भूमिका निभाता है? ऑप्शंस में है Max Weber, Louis Coser, Karl Marx, Anthony Giddens. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? लुइस कोजर। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इंडियन विलेज, ये जो बुक है वो किसकी है? ऑप्शंस में है S C Dubey, M N Srinivas, A R Desai, P H Prabhu. तो इंडियन विलेज बुक किसकी थी? S C Dubey. Option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने पश्चिमी समाज के अध्ययन में जाति की अवधारणा का प्रयोग किया है? W L Warner, Karl Marx, Max Weber, O C Cox. तो पश्चिमी समाज के अध्ययन में जाति की अवधारणा का प्रयोग किसने किया था? ओ सी कॉक्स। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रस्थिति संरचना व भूमिका संरचना के बीच सीधा संबंध है और दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं, यह किसका तर्क है? ऑप्शंस में है Bierstedt, Vroom and Selznick, Johnson, Linton. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? प्रस्थिति संरचना और भूमिका संरचना के बीच में सीधा संबंध की बात की और ये कहा है कि ये दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं, तो ये कहना जॉनसन का है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि सामाजिक नियंत्रण समाजीकरण की प्रक्रिया का ही विस्तार है? तो जो सामाजिक नियंत्रण है ये ही समाजीकरण की प्रक्रिया का विस्तार है। ऑप्शंस में है ग्रीन, गेटलर, फिचर, कूले। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर?
फिचर हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, समाज का सामाजिक स्त्रीकरण उपभोग पर निर्भर है। यह उपभोग वस्तुओं का नहीं बल्कि संकेतों का उपभोग है। ऑप्शंस देख लेते हैं, बोडिलार्ड, हेबरमास, देरिदा, जेमसन। यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Baudrillard. Option A यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऐसा दबाव जिसके द्वारा समाज अपनी सामाजिक व्यवस्था व स्थापित नियमों की सुरक्षा करना चाहता है, सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत आता है। किसका कथन है? ऑप्शंस हैं Lapier, Ogburn and Nimkoff, Landers, Kingsley Davis. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? Ogburn and Nimkoff. Option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने आर्थिक कारकों को स्वीकार करते हुए अधिक महत्व न देते हुए धर्म को सामाजिक परिवर्तन के लिए महत्वपूर्ण कारक माना है? ऑप्शंस में है Karl Marx, Frazer, Durkheim, Max Weber. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैक्स वेबर हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक उपसंस्कृति जो समाज की अन्य उपव्यवस्थाओं की संस्कृति को नकारती है, जानी जाती है, उसे हम क्या कहेंगे? प्रतिसंस्कृति, चेतनात्मक संस्कृति, विचारात्मक संस्कृति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा? प्रतिसंस्कृति, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, प्रदर्शन के लिए उपभोग की अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया है? ऑप्शंस में है Gunnar Myrdal, P A Sorokin, Veblen, Max Weber. तो प्रदर्शन के लिए उपभोग का जो कॉन्सेप्ट है वो किसका है? वेबलन का है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि परिस्थिति एवं भूमिका संदर्भ समूह व्यवहार का संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य प्रदान करते हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं, Talcott Parsons, James Silverberg, R K Merton, M F Nimkoff. तो यहाँ पर क्या होगा right answer? R K Merton. Option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रानी खेड़ा ग्राम का अध्ययन किया है। ऑप्शंस में है Oscar Lewis, B R Chauhan, Maclay Merritt, D N Majumdar. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑस्कर लेविस, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और लेविस का गरीबी की संस्कृति ये कॉन्सेप्ट भी दिया है इन्होंने और जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, structure and function in primitive society, ये जो बुक है वो किसकी है? ऑप्शंस में है मेलिनोवस्की, ब्राउन यानी कि रेडक्लिफ ब्राउन, मजूमदार, कोजर।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? रेडक्लिफ ब्राउन, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामाजिक वर्ग, प्रस्थिति समूह, आय और वर्ग समूह, भीड़, ये सभी उदाहरण हैं प्राथमिक समूह के, द्वितीयक समूह के, अर्ध समूह के या फिर समिति के। तो यहाँ पर ऑप्शन सी अर्ध समूह हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि नव प्रकारवाद क्रिया तथा व्यवस्था पर लगभग सम, समान ध्यान देता है? ऑप्शंस में है जे अलेक्जेंडर, पी जिन्सबर्ग, बोर्दियो या फिर इनमें से कोई नहीं। तो नव प्रकारवाद क्रिया तथा व्यवस्था पर लगभग समान ध्यान देता है, ये कहने वाले कौन है? जे अलेक्जेंडर, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नव मार्क्सवादियों में से किसने निश्चयपूर्वक कहा है कि परिपक्व मार्क्स किसी भी मानवीय स्वभाव में विश्वास नहीं करता था? ऑप्शंस में है हेबरमास, हार्वे, अल्थ्यूजर या फिर उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर अल्थ्यूजर हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। रीडिंग कैपिटल इनकी बुक है, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, किसने संस्था को सांस्कृतिक व्यवस्था की एक इकाई माना है? संस्था को सांस्कृतिक व्यवस्था की इकाई मानने वाले कौन हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं, Sumner, Gillen and Gillen, MacIver and Page, Charles Cooley. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा right answer? Gillen and Gillen, option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब वे लोग जो निर्धनता के न्यूनतम स्तर से ऊंचे उठ चुके हों, विशेषाधिकार प्राप्त लोगों के विरोध में नागरिक अशांति में लग जाएं, तो यह अभिव्यक्ति है सापेक्ष वंचना की, सामाजिक असमानता की, सामाजिक गतिशीलता की या फिर गुटबंदी की। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? सापेक्ष वंचना, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सापेक्ष वंचना एक दशा है जिसमें व्यक्ति या समूह, ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन ए में है निर्धनता रेखा से ऊपर होते हुए भी पहले की अपेक्षा निर्धन हो गए। ऑप्शन बी अपनी अधोमुखी गतिशीलता के कारण निर्धनता रेखा से नीचे आ गए हैं। ऑप्शन सी किसी समूह से अपनी तुलना करने पर वंचित महसूस करते हैं। ऑप्शन डी भौतिक जीवन की अपनी आकांक्षाओं के संबंध में वंचित महसूस करते हैं। तो यहाँ पर किसी समूह से अपनी तुलना करने पर वंचित महसूस करते हैं, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, संस्कृति का मुख्य वाहक क्या है? सड़क, प्रतीक, आवास, व्यक्ति। तो संस्कृति का वाहक पूछा गया है, मुख्य वाहक कौन है? तो प्रतीक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, सामाजिक पद विशेष से जुड़े विशिष्ट कर्तव्यों तथा अधिकारों के इर्द गिर्द संगठित व्यवहार के विन्यास को कहते हैं भूमिका, प्रस्थिति, प्रतिष्ठा या फिर शक्ति। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? भूमिका हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भूमिका विकलांगता की जो अवधारणा है वो किसकी है? Robert Kane, Ralph Turner, Kingsley Davis, H D Kirk. तो भूमिका विकलांगता का कॉन्सेप्ट किसका था? एच डी किर्क का था, एच डी किर्क, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, प्रस्थिति एवं भूमिका के संप्रत्ययों को सर्वप्रथम व्यवस्थित रूप से किसने विकसित किया है? ऑप्शंस में है मेलानोवस्की, पार्सन्स, आरपी पार्क या फिर लिंटन। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? लिंटन होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा झूम से संबंधित है? औद्योगिकीकरण, संचार, साक्षरता या फिर कृषि। तो यहाँ पर क्या होगा? कृषि होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, संघर्षमय परिस्थितियों में अभियोजन कहलाता है। संघर्षमय परिस्थितियों में अभियोजन कहलाता है प्रतियोगिता, समायोजन, सात्मीकरण या फिर समिति। तो वो समायोजन कहलाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसका कथन है कि जाति एक बंद वर्ग है? ऑप्शंस देख लेते हैं, मजूमदार एंड घुरिये, मदान एवं मजूमदार, घुरिये एवं मदान या फिर श्रीनिवास एवं घुरिये। तो जाति एक बंद वर्ग है, किसका कहना है? मजूमदार एंड मदान का। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मजूमदार का इस पर फील्ड वर्क किसका था? हो जनजाति पर इन्होंने किया हुआ था। इनकी बुक्स के बारे में बात की जाए तो रूरल प्रोफाइल्स है, caste and communication in an Indian village, ठीक है, caste and communication in an Indian village ये एक बुक हो गई। एंड सेकंड है रूरल प्रोफाइल्स, ठीक है, मजूमदार की बुक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.